तो क्लास के लिए एक बार रिवार्स के रहेंगे कि क्या सिखा है हम पहले क्या सिखा है बच्चु आर्टिकल्स ये के सारे हम ब्रीड करने के लिए सिखा है ना बच्चु येस तो आज हम क्या सिखने वाले कोशिन मार्क कोशिन मार्क के बारे में आप जा लेंगे बच्चो कोशिन मार्क क्या है कैसा है आपको पता है देखो यहाँ पर है कोशिन मार्क कैसा है देखा यह है कोशिन मार्क question mark हम कब यूज करते हैं आपको बता है चलो मैं अभी आपको ना एक question पूछूंगी okay what's your name पीछे ने क्या पूछो आपको आपका नाम क्या है है ना तो ओ गया question mark वहाँ हम पूछ के आगे क्या डलना है question mark देखो what's your name यह पूछने है और आगे question mark दाते है ना तो आप बाद में हमें answer दोगी my name is क्या है प्रुचिता my name is yes my name is अनन ऐसे आप answer दोगे है ना okay तो आप है मैं और ही question पूछों how old are you how old are you बच्चो yes you are I am five years old ऐसे आप मुझे answer दे रहो ना है ना बच्चो yes very good और okay who is your best friend who is your best friend yes question mark who is your best friend आपको पूछ रहे हैं ना मैं question कर रहे हैं तो इस तरह से हम क्या करते question पूछते हैं तो उसके सामने कुन सा मांग आता है question mark यह है question mark है ना बच्चो चलो आपको question mark पता चला तो आप भी आपको क्या करना है अपना बेग बुक ओपन करना है, पेज नमबर है 33, वहाँ पर आपको क्या करना है, सर्कल क्या करना है, जो कोशिन माख है उसको सर्कल करना है ओके, चलो तो आप करना है और मुझे सेंड करना है ओके बच्चो, ओके, बाबाई